हेलो स्टूडेंट, आपके सामने जो आज वीडियो है ना, उसमें हम बताएंगे कैलकुलेशन से रिलेटेड आपका जो गुणा भाग होता है, इसमें न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल में भी मिलता है, मैथमेटिकल में भी मिलता है। मतलब कई कोई भी चीज़ें जहाँ पर हमारी कैलकुलेशन चीज़ें होंगी वहाँ पर ये सारी चीज़ें मिलेंगी। देखिए यहाँ पर हम बताएंगे जो गुणा आपको न्यूमेरिकल में बड़े-बड़े मिल जाते हैं। देखिए एक ही वीडियो में तो सारी चीज़ें समेटना संभव है नहीं। वैसे भी गुणा की multiplication की बहुत सारी वीडियो मैंने बनाया है, ट्रिक से बड़े-बड़े गुणा आप कर देंगे। अगर आपको नहीं पता है तो प्लेलिस्ट में डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी मैथ बेसिक टू एडवांस इसकी, और ट्रिकी मैथ सोल्यूशन और ट्रिकी न्यूमेरिकल सोल्यूशन, तीन प्लेलिस्ट अगर आप चेक करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ही प्रॉफिट होगा, बहुत ही आपके मैथ में, आपके कैलकुलेशन में पक्का है कि आप गेन करेंगे, अच्छे तरीके से आपका स्किल जो है सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पर हम जो बताएंगे, जैसे कि आपको कभी-कभी मिलता होगा, अगर आपको देखिए मान लीजिए कभी-कभी देखिए फाइव वाला multiplication आप सुने होंगे, फाइव का, किसका, फाइव का। मान लीजिए आपका यहाँ पर है ट्वेल्व, ठीक है, और गुणा फाइव है, तो इसको कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जो नहीं कर पाएगा, बहुत ही ईजी है, क्योंकि आप बारह पंचे साठ सीधा पढ़ सकते हैं, बारह पंचे साठ सीधा पढ़ सकते हैं। लेकिन इस पर हम रूल कुछ बता रहे हैं, देखिए वो रूल हमें समझना, ऐसा नहीं है आप इसमें आप बारह की जगह यहाँ पर आप थोड़ा बड़ा भी ले सकते हैं, जैसे आपने लिया चौंसठ लिया, अब गुणा पाँच करेंगे तो इसकी अपेक्षा ये थोड़ा डिफिकल्ट होगा, क्योंकि आप इसको पाँच का पहाड़ा पढ़ेंगे, इसमें पढ़ेंगे ना, डिफिकल्ट हो रहा है। या फिर आपको यही बारह आपका इस तरीके से भी दिया जा सकता है, जैसे बारह है आपका और गुणा करके आपका यहाँ पर पच्चीस दे दिया गया। अब बताइए थोड़ा थोड़ा डिफ़िकल्ट हो रहा है ना। और यही चौंसठ आपका इस तरीके से दे दिया गया कि इसमें भी पच्चीस दे दिया गया, तो अब बताइए थोड़ा थोड़ा बड़ा हो रहा है ना। देखिए इसका मैं पाँच वाले का रूल आपको बताता हूँ, आपको कहीं पर भी मिल सकता है, आप यूज कर लेंगे। देखिए एक रूल ये है, आप क्या करिए, पाँच का गुणा करना हो तो जो जिस संख्या में गुणा करना है आप उसमें दो का भाग कर दीजिए, दो का क्या कर दीजिए, भाग कर दीजिए, दो का भाग मतलब उसको आधा कर दीजिए, क्या कर दीजिए, आधा, मतलब इतना बड़ा लॉन्ग प्रोसेस नहीं है। आप जिसमें पाँच का गुणा करना हो उसका आप आधा कर दीजिए, ठीक है, आप उसका आधा कर देंगे। तो आप आधा करने के बाद क्या करिएगा, तो आप उसमें जीरो बढ़ा दीजिएगा। ये है, इसको भी नहीं समझ पाते हैं। यहाँ पर देखिए ये पाँच है, पाँच की पावर कितनी है, सब बोलेंगे एक पावर है, और यहाँ पर पाँच की पावर कितनी है, दो, पाँच की पावर कितनी है, तीन, पाँच की पावर एक का मतलब पाँच, पाँच की पावर दो का मतलब पच्चीस, और पाँच की पावर तीन का मतलब एक सौ पच्चीस।
पाँच पच्चीस पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यही होगा। यहाँ पर देखना हमें यही है कि पाँच की पावर कितनी है, जितनी पावर हो टू के उतनी पावर, टू के उतनी पावर, आप ध्यान दीजिएगा टू की उतनी पावर से हम डिवाइड करेंगे, टू की उतनी पावर से हम डिवाइड करेंगे। जैसे देखिए यहाँ पर बारह में हमें पाँच से गुणा करना है तो पाँच की पावर कितनी है, एक पावर है, तो हमें दो का पावर एक करेंगे तो एक ही होगा, मतलब दो ही होगा। तो दो का डिवाइड करेंगे मतलब बारह का आधा करेंगे, बारह का आप दो बार मतलब दो से अगर आप भाग करेंगे, दो छः के बारह, दो छः के बारह मतलब छः बार, और जितनी पावर पाँच की थी, जितनी पावर आपका जितना पाँच था मतलब जितना उसमें पाँच पावर की थी उतना जीरो बढ़ा देना है, उतना जीरो बढ़ा देंगे आपका इस तरीके। मैंने बारह पंचे साठ नहीं किया, आप ये मत समझिएगा, मैंने पाँच का पावर जितना था उतनी दो की पावर से इसमें डिवाइड किया और उतने जीरो बढ़ा दिए जितनी पावर पाँच की थी। यहाँ पर आप समझिए, इसमें देखिए पच्चीस और बारह का गुणा करेंगे तो पक्का है कि थोड़ा सा इससे अधिक टाइम लेगा, इसमें एक सेकंड तो इसमें दो सेकंड लेगा ज़रूर। तो इसमें देखिए कैसे करेंगे, पाँच ये पच्चीस जो है कितना पावर है पाँच की, ये दो पावर है, तो दो पावर है तो दो की दो पावर, दो की दो पावर आपका पता है, दो की दो पावर कितना हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, सॉरी ये चार हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा। सभी बात समझते रहिए। ये दो की पावर, यहाँ पर आपकी दो की पावर है पच्चीस कौन सा वाला, दो की पावर दो वाला है, पाँच की पावर दो है तो दो की पावर दो, दो की पावर दो मतलब चार। इसको आपको कैलकुलेशन माइंड में कर लेना, बहुत ईजी है। पाँच पच्चीस है, पाँच की पावर दो मतलब दो की पावर चार, चार, चार से अगर डिवाइड करो चार तीन बारह, चार तीन बारह होगा, कितना होगा, चार तीन बारह मतलब तीन आएगा। और ये कितनी पावर थी, दो पावर मतलब दो जीरो, मतलब दो जीरो, मतलब यही था, होना यही था। देखिए पच्चीस दूना पचास की जीरो और पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस पाँच तीस मतलब तीन सौ होगा। ये है, इजी है, कोई डिफिकल्ट नहीं है। यहाँ पर देखिए इसका यही रूल अभी आपका Division में काम करेगा, Division में भी हम आपको कराएंगे, मतलब multiplication तो आप देख ही हैं, Division में भी आपको मिलेगा। यहाँ पर देखिए इसको देखना है, पाँच से गुणा करना है, कितनी घात पाँच की है, एक घात, दो की एक घात दो होगी, दो से इसको हम डिवाइड करेंगे तो आपको पता है कि दो तीन छः, दो दूना चार और एक घात है इसमें तो जीरो बढ़ा दीजिए, एकदम राइट आंसर है, कोई मैंने कोई गुणा नहीं किया। अच्छा ठीक है, इसमें करते हैं पच्चीस कितनी घात है, पाँच की दो घात है, तो दो की दो घात का मतलब चार होगा, चार से इसको काटेंगे तो चार एक कम चार, यानी चार चौको पता है कि चार छः चौबीस, सोलह चौके चौसठ से सोलह बार, लेकिन ध्यान दीजिए कितना पाँच की दो पावर था तो दो जीरो लगा दिए, सोलह सौ होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, कोई यार गलती नहीं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको अगर इस तरीके से आ जाता है एक सौ चार गुणा क्या आ जाए पच्चीस, मैं ले ले रहा हूँ। अब बताइए कुछ कुछ बच्चों को ये कठिन नहीं होगा, मैंने जो बताया क्या उससे कठिन होगा, बोलो कठिन नहीं होगा ना, एकदम ईजी होगा। देखिए यहाँ पर पच्चीस कितनी पावर है, पाँच की दो पावर है, तो दो की दो पावर, दो की दो पावर चार, तो चार से इसको डिवाइड करेंगे चार दूना आठ, दो इसमें चार छः चौबीस, दो पाँच की पावर दो मतलब दो जीरो लगा दीजिए, बस आंसर आ गया।
इसी तरीके से इसमें हम देखते हैं, यहाँ पर मैंने तीन सौ चौबीस लिखा और गुणा एक सौ पच्चीस लिखा। अब बताइए कौन कौन बच्चे इसको कितने जल्दी कर देंगे? किसी के दम नहीं है कि इसको डायरेक्ट बहुत ही मतलब कोई ना कोई ट्रिक से करेगा। ऐसा नहीं कि यही ट्रिक, बहुत सारी ट्रिक हैं। मैंने भी बहुत सारी ट्रिक बनाए हैं, हमारे चैनल पर देखेंगे प्लेलिस्ट मैथ की सोल्यूशन तो आपको मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा, बहुत सारी प्लेलिस्ट मिलेगी, ठीक है। एक बार ट्राई तो करना। अब यहाँ पर हमें इसको जो इसको डिवाइड करना पड़ेगा, कठिन पड़ेगा। देखिए कठिन नहीं है, ये पाँच की पावर कितना है, एक सौ पच्चीस, पाँच की पावर तीन है, तो दो की पावर तीन मतलब आठ, आठ से इसको डिवाइड करेंगे, आठ चौको आठ, आठ चौको बत्तीस। अब देखिए इसमें आपको यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी। क्यों प्रॉब्लम होगी? ये जो है आठ से हमें डिवाइड करना है। अब आठ से डिवाइड करने के लिए तो वही है कि आठ दूनी सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौका बत्तीस। देखिए आठ चौका बत्तीस, यहाँ पर हमारा चार तो आ गया, कितना आ गया, चार तो हमारा आ गया। लेकिन अब चार जो है कैसे कटे, चार जो है हमारा कैसे कटे, ये आपके लिए डिफ़िकल्ट होगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये चीज़ समझना है, ठीक है। अब मान लीजिए इस तरीके से आपका आता है एक सौ पच्चीस वाला, अभी एक सौ पच्चीस वाला कोई भी नहीं किया था ना, इसके पहले एक बार छोटा ले ले ताकि आपको समझ में आ जाए। छोटा मैं ले लेता हूँ, उसको तब बताता हूँ। जैसे देखिए मैं यहाँ थोड़ा छोटा ले लूँ, जैसे मैं ले लेता हूँ यहाँ पर, मान लीजिए यहाँ पर एक सौ अट्ठाईस ले लेता हूँ, एक सौ अट्ठाईस और गुणा एक सौ पच्चीस ले लेता हूँ। पहले इसमें अप्लाई करूँ तब उसमें, क्योंकि वो थोड़ा सा हट के है, आप अपवाद जिसको बोलते हैं अपवाद की तरह उस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर आप बच्चे लोग इसको करिए एक बार, क्या इसमें आपको कोई दिक्कत होगी?
आठ, ठीक, कितना बचा? चार बटा, तो चार
एक बार इसमें गया अड़तालीस बना तो आठ छः अड़तालीस और तीन घात है तो तीन जीरो इतना बना। अब इसको लगाते हैं उस तरीके से, इसको तो मैंने काट लिया, आठ से कट गया, लेकिन ये नहीं कट रहा है। ये कैसे नहीं कटेगा, दस डेसिमल में कटेगा। और डेसिमल हटाने का भी प्रोसेस आपको पता होना चाहिए थोड़ा सा। जैसे देखिए आठ से इसको काटते हैं तो आठ चौको बत्तीस कट गया। अब इसमें चार में नहीं जाएगा, जीरो बढ़ाएंगे तो हमारा जीरो बढ़ाएंगे तो दशमलव लगा, मान लीजिए दशमलव लगा, मान लीजिए केवल, तो यहाँ पर जीरो बढ़ा, दिमाग लगाइए, मैंने जीरो बढ़ाया तो यहाँ पर चालीस बना। अब यहाँ पर आठ पंचे चालीस हुआ, ठीक है, आठ पंचे चालीस। ध्यान दीजिए कि आपने एक अंक इसमें ऐड किया अपनी एक्स्ट्रा, तो इसमें आपके पावर तीन थी, पावर तीन थी, फाइव की पावर कितनी थी, तीन थी, तो फाइव की पावर तीन थी तो तीन जीरो लगाते, तीन जीरो ना लगा करके आप दो जीरो लगाइए ना, आप इसमें दो जीरो लगाइए, क्योंकि एक जीरो इसमें आपने ऐड कर दिया पहले से ही, इसमें ले करके उसको काट दिया आपने, ये था इसमें। अभी आपको और भी चीज़ें से मान ले, मान लीजिए ली, जैसे देखिए यहाँ पर मैं लेता हूँ आपका इस तरीके से इतना बड़ा लूँ तब आपका देखिए ये, अब इसमें भी वही है, कि आप करेंगे तो आपको हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि इसमें कोई दिक्कत है। आप एक बार ट्राई करिए, आपका हो जाएगा, लेकिन क्या है कि आपको ट्राई ज़रूर करना है। जैसे देखिए तीन घात है, मतलब आठ से इसको डिवाइड करना, आठ एक कम आठ, जीरो बढ़ाएंगे क्योंकि यहाँ पर पूरा दो अंक लेना है। आठ चौका बत्तीस, चार हुआ, इसमें तीन। अब इसमें ध्यान दीजिए बत्तीस आपका पूरा हो गया था, मैंने एक्स्ट्रा जीरो नहीं लगाया था, तो इसमें तीन आपका कितना था, तीन पाँच की पावर थी, तो तीन जीरो इसमें हमें बढ़ाना पड़ेगा, उसमें नहीं बढ़ाना था, इसमें बढ़ाना था। ये सारी चीज़ें थी। अच्छा, यही चीज़ें हम Division में फॉलो करते हैं। क्या इसमें हम Division में फॉलो करते हैं? Division देखिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपका है, मान लीजिए sixteen upon five, sixteen upon five है, देखिए सिक्सटीन अपॉन फाइव है। इसको जो बच्चा डिवाइड करेगा वो ऐसे करेगा कि पाँच तिहा पंद्रह और एक बचा पाँच दूना दस, ऐसे ही करेगा, पाँच दूना दस ऐसे करेगा ना, करोगे ऐसे ना पक्का? तो मैं बताता हूँ इसका भी रूल। जैसे इसमें आपने अप्लाई किया था कि पाँच एक पावर मतलब पाँच की एक पावर, पाँच की इसमें इसका मतलब ये पावर और इसका मतलब ये पावर, ऐसे आपने किया था ना, समझा था। तो पाँच की इसमें कितनी पावर है, एक पावर। तो जो पाँच की एक पावर है तो हमें दो की एक पावर से मतलब है। तो इसमें क्या था, इसमें हमने भाग कर रहा था, जब गुणा हमें पाँच वाला करना है तो दो का गुणा दो का भाग कर रहे थे, अब हमें पाँच का भाग करना है तो दो का गुणा करना है, यानी इसमें पाँच की एक पावर है तो सोलह में हमें दो को गुणा कर देना है, दो को मतलब दो की एक पावर वाला, दो की एक पावर वाला दो होगा, तो दो का हम इसमें पहाड़ मतलब गुणा कर देंगे तो सोलह दूना बत्तीस होगा। और आपका जितना जितना पाँच है, जितनी घात पाँच है उतने अंक पे दशमलव लगा देना है, एकदम ईजी। अभी आप देखिए चुटकियों में कर देंगे, आप देखिए चुटकियों में कर देंगे। यहाँ पर देखिए इसको बोलो बच्चा कौन सा नहीं कर देगा, कितना हमें दो से इसमें, दो से इसमें गुणा करना है, दो छः के बारह, दो दूना चार, चार एक पाँच, ये हो गया। उसके बाद एक अंक दशमलव एक, ये दशमलव एक अंक दशमलव मतलब पाँच मतलब एक, एक घात, और तो एक घात का मतलब हम यहाँ पर ये रूल हमें कैसे समझिए, इसको हम लाए कहाँ से, हम नहीं लाए। आप देखे होंगे कि परिमेय अपरिमेय जांच करने के लिए टू की पावर कुछ में हो यहाँ पर एन और फाइव की पावर यहाँ पर एम, मतलब कुछ भी यहाँ पर दोनों आपस में हो, जो पावर यहाँ पर है वो पावर इसमें हम बना कर मतलब दो गुणा पाँच मिला करके हमें टेन बनाना है, और टेन का मतलब समझ रहे हो कि क्या होगा, यही सारे प्रोसेस दशमलव लगा देगा, मतलब हम कुछ इस तरीके के नियम को काम कर रहे हैं इसमें। तो यहाँ पर अभी हम और बड़े बड़े ले लेते हैं, जैसे देखिए आपका यहाँ पर है कितना, बारह में आपको डिवाइड करना है पच्चीस से, बोलो बारह में पच्चीस डिवाइड करना है, बच्चों को कठिनाई होगी, बच्चों को कठिनाई होगी। बारह में अगर पच्चीस से डिवाइड करना है तो बच्चों को कठिनाई होगी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। बारह में अगर आपको पच्चीस से डिवाइड करना नहीं, कोई कठिन नहीं। पच्चीस कितनी घात है, दो घात है, तो दो की दो घात कितना बनेगी, चार बनेगी। चार का इसमें गुणा कर लिए बारह चौका अड़तालीस, बारह चौका अड़तालीस, पच्चीस का मतलब दो, पच्चीस का मतलब दो घात, दो अंक मतलब दो अंक पे दशमलव, एक अंक दो अंक, दशमलव यहाँ लगा, जीरो बढ़ा दीजिए, ये हो गया आपका आंसर। मैंने पच्चीस का पहाड़ा नहीं पढ़ा, मैंने पच्चीस का पहाड़ा नहीं पढ़ा। सेशन अच्छा लग रहा हो, क्लास अच्छी लग रही हो, प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर करिए और बताइए कैलकुलेशन से रिलेटेड न्यूमेरिकल की वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेंगी और बहुत सारे जो कॉन्सेप्ट चीज़ें होती हैं वो भी मिलेंगी। इंग्लिश की एकदम बेसिक क्लास, मतलब ऑल सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। बस आपको यहाँ पर हम जो डेरिवेशंस होते हैं उन सबको भी नहीं कैलकुलेशन करते, क्योंकि बोर्ड पर बताना उचित नहीं होता है और वो बहुत सारे लोग बताए हैं, थोड़ा टाइम नहीं पता तो उसको भी लेकर आएंगे। जैसे जैसे आपकी एग्जाम आता जाएगा मैं सारी चीज़ें आ जाएंगी, ऐसी नहीं है। ये हो गया ना। अब यहाँ पर मैं अगर चलूँ कुछ इस तरीके से करूँ कि एक सौ चौबीस है और इसमें डिवाइड करना है आपका एक सौ पच्चीस से। आप बोलो एक सौ चौबीस में एक सौ पच्चीस से डिवाइड करना है, आप खुद दिमाग लगाइए, अगर चौबीस जगह पच्चीस होता तो एक बार जाता, कितनी बार जाता, एक बार, मतलब आपका आंसर वन राइट आता है, एकदम वन राइट आता। लेकिन इसका मतलब अभी एक कम है और नहीं आएगा तो ये आपका वन होने में थोड़ा सा कम है, मतलब आपका नाइन पॉइंट में कुछ आएगा। और कैसे आएगा ये भी देख लीजिए। पच्चीस डिवाइड करना है, एक सौ पच्चीस डिवाइड करना है, एक सौ पच्चीस मतलब पाँच घात तीन, पाँच घात तीन मतलब दो की घात तीन, दो की घात तीन का मतलब हुआ आठ, और आठ का इसमें अगर आप गुणा करेंगे तो आठ चौका बत्तीस, आठ दूना सोलह, तीन उन्नीस और आठ इक्कम आठ एक नौ, इतना हुआ। अब इतना होने के बाद आपको क्या करना है, एक दो तीन घात, तीन घात मतलब तीन दशमलव एक दो तीन, मतलब आपका यहाँ पर और लगा देता हूँ थोड़ा से करीब, यहाँ पर दशमलव, बताइए कौन से कठिनाई, ये आपका आंसर आ जाएगा, किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ऐसे यार आपको करना है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसी तरीके से करिए, बहुत सारे रूल हैं, आप अगर चाहेंगे तो पक्का कर लेंगे। पाँच का गुणा वाला प्रोसेस आप समझ गए होंगे। धीरे धीरे बातों को आपको कोई भी आप बड़े से बड़ी चीज़ें कर सकते हैं, छोटे छोटी चीज़ें मतलब आप आराम से कर सकते हैं। अब ये चीज़ आपको काम पड़ सकती है न्यूमेरिकल में किसी घात के साथ। जैसे देखिए मान लीजिए यहाँ पर आपका आ गया सिक्सटी और यहाँ पर आपका आ गया टेन की पावर टू गुणा आपका आ गया यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ऐसे आ गया, और यहाँ पर आपका टेन की पावर माइनस फोर ऐसे आ गया। ऐसे लाइन आपको न्यूमेरिकल में मिली। तब आपको देखिए इसमें हम अगर देख रहे हैं तो ये छब्बीस जो है, ये छब्बीस और ये पच्चीस, ये तो गुणा ही करना है। बाकी आप अगर देख रहे हैं इनको दस की घात आपका दो और दस की घात आपका चार, इसको अलग, इसको अलग नज़र से देखिए। यहाँ पर अगर देख रहे हैं छब्बीस गुणा पच्चीस है तो आपको पता है ये सारे प्रोसेस काम कर जाएंगे। पच्चीस गुणा करने का मतलब कि दो घात, पाँच की दो घात है तो दो की दो घात मतलब चार, चार से इसको डिवाइड करेंगे और चार से इसको डिवाइड अगर आप करने लगेंगे तो आपका चार से डिवाइड होगा नहीं।
देखिए अगर चार से डिवाइड नहीं होता तब भी मैंने कुछ बताया, आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो आपको क्या करना है मैं बताता हूँ आपके लिए, ठीक है। सबसे पहले नंबर क्या करना है कि आपको इसको चार से मतलब जितनी घात हो पाँच की उतनी घात से आपको इसको डिवाइड करना है, ठीक है। और अगर आपको जैसे देखिए अब यहाँ पर दो की घात चार बनेगा, मतलब दो की घात दो मतलब चार बनेगा, चार से इसको डिवाइड करते हैं तो पता है कि ये चार छंग चौबीस जाएगा, दिमाग लगाइए, और इसमें बचेगा कितना, इसमें बचेगा दो, और दो अगर संयोग से अगर हम देखेंगे तो दो आपका बीस बनेगा, मतलब बीस बनेगा। और जब बीस बनने लगे, चार से काट रहे हैं तो बीस बना लीजिए, मतलब मैंने एक जीरो ऐड किया था, इस एक जीरो देखिए यार छब्बीस में आपका चौबीस तो कट गया, दो बचा, दो में जीरो बढ़ाया, एक अंक अपने यहाँ पर एक जीरो ले लिए, अब एक जीरो ले लिया और हमने चार से काट दिया, चार पंचे बीस, लेकिन एक जीरो मैंने ले लिया। पच्चीस में आपको मैंने बोला था जितने पाँच पावर हो उतने जीरो बढ़ाइए, लेकिन अगर आपने एक जीरो यहाँ पर ऐड कर दिया है तो इसमें से एक जीरो कम कर दीजिए। यहाँ पर पाँच की घात दो, मतलब मैंने दो जीरो लगाता लेकिन एक जीरो यहाँ पर हटा लूँगा और एक ही जीरो से काम चलाऊँगा, ये हो जाएगा हमारा। और यहाँ पर दस की घात दो, यहाँ पर चार अगर घट के हो जाएगी तो इसी में बचेगा दो घात, तो और ये घात इसको भी ले सकते हैं, यहाँ पर दशमलव हम लगा सकते हैं, तो ये सारे दशमलव यहाँ पर इस तरीके से कुछ हो जाएगी और दस की घात में कन्वर्जन होगा। आप ये कन्वर्जन सीख लीजिए, मेरी दस की पावर वाली चीज़ें मैं यहाँ पर इसको नहीं बताऊँगा। जो बच्चा अगर समझता हो सिक्स पॉइंट फाइव गुणा टेन की पावर कितना बनेगा वो हमें कमेंट बॉक्स में दे देना। बाकी ये सारे प्रोसेस आपको समझ, तो आप बात, बात को समझ गए। अगर आपका डिवाइड नहीं होता है, किसी संख्या में डिवाइड नहीं होता है, तो आपको क्या करना है, आपको उसमें से जीरो एक ले लेना है, पीछे वाले में एक जीरो कम कर देना है, बस यही काम कर देना। तो कैसा लगा वीडियो, अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कर देना, और हो सके चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर देना, और मेरे second channel master ji mobile tech channel को भी सपोर्ट करिए, जैसे आपने यहाँ पर सपोर्ट किया प्लीज़ इसको भी सपोर्ट करिए। बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो वहाँ पर भी अपलोड करते हैं, मोबाइल टेक्नोलॉजी वीडियो और यूट्यूब टिप्स और ट्रिक्स, कैसे वीडियोज़ को अपलोड किया, कैसे चैनल बनाया जाए, कैसे हमें ग्रो करना है अपने यूट्यूब पर, वो सारी चीज़ें वहाँ पर बताते हैं। ओके, तो मैं santosh kumar patel लेते हैं आपसे अभी के लिए विदा, एंड मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में अच्छे से कैलकुलेशन या अच्छे किसी अदर क्लास में। पर स्टे रहिएगा और अपने सारे दोस्तों में ग्रुप में यार शेयर कर दीजिए। इस तरह की बहुत सारी वीडियो है चैनल, आप देख लीजिएगा। ओके यार कमेंट करिए, कोई कमेंट नहीं करता तो मुझे बहुत ही अच्छा नहीं लगता है। Okay thanks.